हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में समझने वाले हैं कि the never ending story, इस सबक की जो कहानी है वो क्या है। तो एक राजा हुआ करता था जिसे कहानियां सुनने का बहुत ज़्यादा शौक था। वो हमेशा कहते रहता कि मुझे एक कहानी सुनाओ, मुझे एक कहानी सुनाओ, मुझे एक कहानी सुनाओ। तो उससे बहुत सारे लोग जो है कहानियाँ सुनाया करते थे। फिर एक दिन एक कहानी सुनाने वाला आया, उसने उस राजा को एक कहानी सुनाई। तो राजा पूछता है उसके बाद क्या? कहानी खत्म हो चुकी थी, मगर राजा पूछता है इसके बाद क्या? इस पर कहानी सुनाने वाला कहता है कि ये कहानी इतनी ही थी। फिर राजा कहता है कि मुझे कभी ना खत्म होने वाली कहानी सुनाओ। I want a never ending story, यानी कि जो कभी नहीं खत्म हो ऐसी कहानी सुनाओ। राजा की इस बात पर जो कहानी सुनाने वाला है वो सोचता है, वो काफी देर सोचने के बाद फिर उसके दिमाग में आता है। फिर वो कहानी सुनाना राजा को शुरू करता है। वो कहता है कि एक राजा हुआ करता था जिसका बहुत बड़ा महल था और उस महल का एक बहुत बड़ा बावर्ची खाना यानी कि किचन था, और किचन के पास में एक उसका बहुत बड़ा वेयर हाउस यानी कि जहाँ पर हम लोग सामान रखते हैं, वेयर हाउस उसका था। उस वेयर हाउस में अनाज भी रखा हुआ था। उस वेयर हाउस को बहुत सारे जो है अलग अलग जगह खिड़कियां दी हुई थी। एक दिन क्या हुआ कि एक छोटी सी चिड़िया की नज़र उस वेयर हाउस की दीवार में एक छोटा सा छेद था यानी गड्ढा था, उस पर पड़ी। तो वो चिड़िया उस गड्ढे से उस वेयर हाउस के अंदर यानी कि जहाँ पे सामान रखा हुआ उसके अंदर तेजी से अंदर चली गई। वो अंदर जाती है, फिर वहां से दाना उठा के लाती है। इसके बाद वहां पर दूसरी चिड़िया आती है। वो चिड़िया अंदर जाती है और दाना निकाल लेकर बाहर उड़ जाती है। इस पर राजा पूछता है इसके बाद क्या हुआ? फिर वो कहानी सुनाने वाला कहता है कि तीसरी चिड़िया आती है, वो भी अंदर तेजी से जाती है, दाना लेकर उड़ जाती है। इसके बाद राजा ने बोला इसके आगे क्या हुआ? तो फिर वो कहता है कि चौथी चिड़िया आती है, वो भी अंदर जाती है वेयर हाउस के और वहां दाना लेकर वो भी उड़ जाती है। इस पर राजा कहता है इसके बाद क्या हुआ? तो कहानी सुनाने वाला कहता है कि इसी तरह बहुत सारी चिड़िया, मतलब पांचवी, छठी, सातवीं चिड़िया आती गई और वहां से एक एक दाना लेकर जाती गई। अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं आ रहा, अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं आ रहा तो आप आपके महल का जो वेयर हाउस है यानी जहाँ पे खाना स्टोर रूम बोलते हैं हम लोग, जहाँ पे सामान रखा हुआ है, उसे जाकर देख सकते हैं। वहाँ पर एक छेद है और वहाँ से चिड़िया आती है, दाना लेकर जाती है, चिड़िया आती है, दाना लेकर जाती है। इस तरह उसने अपने दिमाग का, अपनी जहानत का, अपनी चालाकी का और स्मार्टनेस का इस्तेमाल करके राजा को उसके ही महल की एक कहानी सुना दी।